कर्म प्रधान विश्व करी राखा। मनुष्य जीवन में कर्म की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है और कर्म को मनुष्य जीवन का मूल मंत्र माना गया है। कहा भी गया है कि कर्म प्रधान विश्व कर राखा, जो जैसे करे सो तस फल चाखा। मनुष्य जीवन में जो कुछ मिलता है वह अपने कर्मों से मिलता है, बिना कर्म कुछ भी नहीं मिलता है। कहा भी है कि सकल संपदा है जग माही, कर्महीन नर पावत नाही। संसार में जो कुछ भी है वह मनुष्य को बिना कर्म किए मिलने वाला नहीं है। मनुष्य के कर्म ही उसे मानव से महामानव, देव मानव बनाते हैं और मनुष्य के कर्म ही मानव से नर पशु व नर पिशाच बनाते हैं। देवता और राक्षस की पहचान उनके कर्मों से होती है, अन्यथा देखने में तो दोनों मानव दिखते हैं। कर्म को ईश्वर को एक स्वरूप भी माना गया है और बिना कर्म किए ईश्वर चाहकर भी मनुष्य को कुछ नहीं दे सकता है। संसार में मनुष्य की प्रतिष्ठा का सबसे बड़ा आधार उसका कर्म है। गीता में भी कृष्ण ने अर्जुन को यही उपदेश दिया था, कर्म जाजो है कर्मणाः, अर्थात कर्म करने वाला व्यक्ति निष्क्रिय रहने वाले से श्रेष्ठ है। यदि सौभाग्य से कर्म के साथ प्रतिभा का भी योग हो तो सोने में सुगंध के समान है। वैसे कर्मठ व्यक्ति प्रतिभा संपन्न न होने पर भी संसार में दूसरे निष्क्रिय प्राणियों से सदा ही श्रेष्ठ होता है। प्रायः देखा जाता है कि प्रतिभा संपन्न व्यक्ति कर्मठता के अभाव में अपनी योग्यता का समुचित उपयोग नहीं कर पाता। हमारे नीति शास्त्रों में इस बात को एक उदाहरण द्वारा समझाया गया है। कहा गया है कि मंद गति वाली चींटी भी अपने कर्मठ स्वभाव के कारण सैकड़ों योजन तक चली जाती है, किंतु न चलता हुआ गरुड़ जैसा तीव्रगामी पक्षी एक कदम भी नहीं चल सकता। अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि मेरे पास समय नहीं है, नहीं तो मैं बहुत कुछ कुछ कर सकता हूँ, सुंदर कविताएं और कहानियाँ लिख सकता हूँ, अच्छे अच्छे चित्रों और मूर्तियों का निर्माण कर सकता हूँ, समाज का मार्गदर्शन करने वाले ऐसे सत्साहित्य का सर्जन कर सकता हूँ जिसे पढ़कर लोगों में फैला अंधविश्वास, भ्रष्टाचार स्वयं ही दूर होने लगेगा और नैतिक पतन रुकेगा। ऐसे संकल्पों का दावा करने वाले व्यक्ति से प्रश्न किया जा सकता है कि इन कार्यों को संपन्न करने वाले दूसरे व्यक्तियों को भी दिन के 24 घंटे ही प्रत्येक प्रातःकाल ईश्वर द्वारा प्रदान किए जाते हैं। ठीक उतना ही समय प्रत्येक उषा आपकी झोली में भी डाल देती है।
तब आपके पास ही समय का अभाव क्यों रहता है? असल में वह काम हमारी प्राथमिकता में नहीं होता जिसे हम समय मिलने पर करने का दावा करते हैं। इसके अलावा वास्तविकता यह है कि किसी भी कार्य में आगे बढ़ने के लिए कर्मठता की विशेष आवश्यकता होती है। भौतिक साधनों का अपना महत्व है, लेकिन साबुन तथा पानी की व्यवस्था होने पर भी क्या अपने मैले कपड़े बिना इच्छा और उचित परिश्रम से धोए के धोए जा सकते हैं? हमें वस्त्रों के साथ साबुन तथा पानी का समुचित योग करना ही पड़ेगा। भोजन पकाने के लिए आटा, दाल, चावल, सब्जी, नमक, मसाले तथा स्टोव आदि की व्यवस्था करनी ही होगी। लेकिन तब भी क्या समुचित प्रयास किए भोजन की प्राप्ति संभव है? श्रम जरूरी है। साधन और सामग्री हो लेकिन श्रम नहीं हो तो कुछ भी नहीं किया जा सकता। लेकिन श्रम हो तो साधन तथा सामग्री नहीं होने पर भी कुछ न कुछ ऐसा नहीं तो वैसा कोई इंजाम या उपाय किया जा सकता है। अनेक पुस्तकों का संकलन करने से ज्ञान प्राप्ति का कोई संबंध नहीं है। अपने परिश्रम के बिना आज तक किसी ने भी ज्ञान को प्राप्त नहीं किया। खेद है कि आज हम गीता के कर्मयोग को भूल चुके हैं। देखा देखी सभी के विचार दूषित हो गए हैं। हम कम से कम कार्य करके अधिक से अधिक लाभ पाने के अभिलाषी हैं। यदि व्यवसाय ढूंढेंगे तो वह ऐसा होना चाहिए जिसमें थोड़े परिश्रम से ही अधिक ही लाभ मिल जाए। नौकरी ऐसी होनी चाहिए जिसमें काम कम करना पड़े, अच्छा वेतन हो और ऊपर की आय अवश्य हो। हमारा चिंतन ही ऐसा विकृत हो गया है कि ईमानदारी से जो भी मिलता रहे उससे हमें संतोष नहीं होता। सरकारी कर्मचारियों में अधिक से अधिक धन कमाने की होड़ सी लगी रहती है। रिश्वत के बिना फाइल के एक मेज से दूसरी मेज तक जाने में महीनों लग जाते हैं। यदि विद्यार्थी जीवन में ज्ञान की अपूर्णता बनी रहेगी तो क्या वह जीवन भर कष्ट नहीं देगी? छात्र को अपने तथा अपने देश के उज्जवल भविष्य का ध्यान रखते हुए विद्यार्थी जीवन का सदुपयोग करना चाहिए। परिश्रमी, कर्मठ तथा अनुशासित विद्यार्थी ही कल का अच्छा वैज्ञानिक, कुशल प्रशासक, योग्य शिक्षक या समाज को प्रगति की राह दिखाने वाला अच्छा नेता बन सकेगा। यह भ्रम है कि शॉर्टकट से या कम काम चोरी से ऐसी किसी भी जगह पर बैठकर हम कभी भी अपना या अपने समाज का या देश का कोई भला कर पाएंगे। श्री सदगुरु महाराज की जय।